हेलो स्टूडेंट्स, मैं निखिल गुप्ता स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो में, जिसमें हम लोग 8.4 प्रश्नावली के प्रश्न शुरू करने जा रहे हैं। इससे पीछे वाले वीडियो में आप लोगों ने सभी उदाहरण कर लिए थे। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से आप जरूर देख लें। शुरू करने से पहले मैं यहाँ पर एक बार आपको बता दूं कि फॉर्मुलेज जो जो लिखे हुए हैं पीछे वाले वीडियो में भी मैंने लिखे थे, आप लोगों ने याद कर लिए होंगे। अगर नहीं किए हैं तो पहले ये याद करें, उसके बाद आपको बेहतर समझ में आएगा। फॉर्मुलेज जो बेसिक आइडेंटिटीज थी तीन, तो ये sine square A plus cos square A one होता है, one plus tan square A sec square A होता है और one plus cot square A cosec square A होता है। ये तीन हमने प्रूव भी करी थी। उसके बाद टेन ए होता है sine A upon cos A और कॉट ए होता है cos A upon sine A, क्योंकि टेन और कॉट एक दूसरे के उल्टे होते हैं तो इसी को उल्टा कर देंगे तो कॉस का आ जाता है, है ना। तो टेन का याद होगा तो कॉट का भी याद हो जाएगा आपको। नेक्स्ट, साइन और कोसेक एक दूसरे के उल्टे होते हैं तो साइन ए बराबर वन अपॉन कोसेक ए है, ऐसे ही कोसेक ए बराबर वन अपॉन साइन ए। जगह नहीं थी इसलिए मैंने लिखा नहीं है वो। ऐसे ही कॉस और सेक एक दूसरे के उल्टे हैं तो जैसे cos A one upon sec A है, वैसे ही sec A one upon cos A होगा। ऐसे ही टेन और कॉट एक दूसरे के उल्टे हैं तो टेन ए की जगह आप वन अपॉन कॉट ए लिख सकते हो या फिर कॉट ए की जगह वन अपॉन टेन ए लिख सकते हो। एक दूसरे का उल्टा कर सकते हैं अपन इसमें। तो इन तीन से बाकी के तीन भी बन जाते हैं। बाकी ये मेन फॉर्मुलेज हैं जो मैंने लिख दिए हैं, इन्हीं का यूज लेकर के सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे सारे। तो ये रटे हुए होने चाहिए आपको, तब जाकर के क्वेश्चंस करने में मजा आएगा और आप खुद से अप्रोच बना पाओगे। शुरू करते हैं। ये उदाहरण नंबर 12 जो हमने किया था, एकदम सेम क्वेश्चन है उस जैसा ही। त्रिकोणमितीय अनुपातों साइन ए, सेक ए और टेन ए को कॉट ए के पदों में व्यक्त कीजिए। मतलब इन तीनों को कॉट के पदों में लेके आना है, ठीक है। ये तो डायरेक्ट कॉट के पदों में वैसे ही है, इसको तो लाने की जरूरत ही नहीं है। Tan A direct one upon cot A, एक का तो काम निपट गया, ठीक है, तीन में से। तो मैं यहां लिखता हूं हल में, सबसे पहले तो आप इसका निपटाओ। टेन ए को हमने कॉट ए के पदों में लिख दिया वन अपॉन कॉट ए, ये इक्वेशन नंबर वन भी ले लो, जरूरत पड़ेगी तो आगे यूज भी लेंगे हम। आगे देखो, आगे है साइन ए को भी लिखते हैं। साइन ए को कॉट में कैसे लेके आए? साइन का कनेक्शन यहां या तो कॉस से है या फिर यहां कोसेक से है, ये काम का कनेक्शन है। क्यों? क्योंकि साइन का कनेक्शन कोसेक से और कोसेक का कनेक्शन किससे है? कॉट से। तो ये यूं कनेक्ट हो जाएगा साइन कॉट से। साइन का कनेक्शन कोसेक से और कोसेक का है कॉट से, तो साइन इनडायरेक्टली कॉट से कनेक्ट हो जाएगा। अब देखो कैसे करेंगे उसको। सबसे पहले तो यहां से कोसेक की वैल्यू निकालो और यहां रख दो, काम खत्म। तो मैं यहां लिखता हूं कि one plus cot square A का मान होता है cosec square A, और अगर इसकी हेल्प लें तो कोसेक ए की वैल्यू कितनी आएगी, वो आएगी one plus cot square A का अंडर रूट, कोसेक ए का मान ये आएगा। कोसेक ए आ गया, ये समीकरण नंबर दो ले लो आप इसको। यहां से अब मान हम लोग इसमें रखेंगे। हमें पता है कि साइन ए का मान होता है वन अपॉन कोसेक ए, और कोसेक ए का मान यहां से one plus cot square A अगर आप रख दो, ये समीकरण नंबर दो से हमने रखा है, ठीक है। तो ये साइन ए का मान हमारे पास आ जाएगा कॉट के टर्म्स में, कॉट के पदों में। ये इक्वेशन नंबर थ्री ले लो आप इसको। अभी तक क्या किया हमने, टेन को कॉट के रूप में लिख दिया, साइन को भी कॉट के रूप में लिख दिया। साइन को पहले वन अपॉन कोसेक लिखा, फिर कोसेक की वैल्यू कॉट के रूप में रख दी, तो साइन कॉट के रूप में आ गया। लास्ट सेक ए को कॉट के रूप में लेके आना है, तो सेक का कनेक्शन हमारे पास टेन से है और टेन का कनेक्शन कॉट से है, ये रहा। तो सेक का अपने आप कॉट से बन जाएगा इस तरह से इनडायरेक्टली। तो शुरू करते हैं, यहां से शुरू कर रहा हूं मैं कि भाई सेक स्क्वायर ए जो है, सेक स्क्वायर ए होता है one plus tan square A, ठीक है। तो सेक स्क्वायर ए का मान आ जाएगा one plus tan square A, और टेन स्क्वायर ए का मान यहां से रखो। टेन स्क्वायर ए का मतलब क्या है, टेन ए जो भी है उसका स्क्वायर करना है, तो वन अपॉन कॉट ए रखो टेन की जगह, वन अपॉन कॉट ए, और उसका कर दो आप स्क्वायर, तो कितना बन जाएगा one plus one upon cot square A हो जाएगा। वन का स्क्वायर तो वन ही है, नीचे कॉट स्क्वायर ए हो जाएगा। अब आप एलसीएम ले सकते हो, यहाँ पर एलसीएम लेते हो तो कितना बनेगा, कॉट स्क्वायर ए तो ये डिवाइड में है ही, एलसीएम में है ही, और ये इधर आ जाएगा वन के साथ में कॉट स्क्वायर ए, फिर प्लस में वन, और ये किसके बराबर है, सेक स्क्वायर ए के। तो सेक ए कितना आ जाएगा अंडर रूट में, पूरा का पूरा अंडर रूट में cot square A plus one लिखो या one plus cot square A लिखो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, और डिवाइड में क्या है कॉट स्क्वायर ए। अब ध्यान से सुनो, देखो ऊपर का अंडर रूट तो अलग चल रहा है, one plus cot square A वो तो रहेगा ही रहेगा, नीचे जो है स्क्वायर से अंडर रूट कट जाएगा और ये सिंपल कॉट ए बन जाएगा। सेक ए का मान आ गया one plus cot square A बटे में कॉट ए, ये हमारा आंसर आ गया। इसको चाहो तो इक्वेशन नंबर चार आप ले लो। तो टेन ए भी कॉट के रूप में आ गया, साइन ए भी कॉट के रूप में आ गया और सेक ए भी कॉट के रूप में आ गया। इसके अलावा बाकी के भी निकाल सकते हैं हम लोग, हर किसी को किसी दूसरे में कन्वर्ट किया जा सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इन्हीं फॉर्मुलेज का इस्तेमाल लेते हुए कोई ना कोई इनमें से ही फॉर्मूला यूज आएगा और वो एक दूसरे में कन्वर्ट हो जाएंगे। अगला वाला क्वेश्चन इसी तरह का है, किसी एक में सभी को लेके आना है। देखो प्रश्न नंबर दो, देखिए क्या क्वेश्चन है, कोण ए के अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपातों को सेक ए के पदों में लिखिए। कौन कौन से होते हैं? Sine, cos, tan, cot, sec, cosec. तो सेक के अलावा पांच और हैं जिनको हमें सेक के रूप में लेके आना है, मतलब साइन, कॉस, टेन, कॉट और कोसेक को सेक के पदों में लेके आना है। तो सबसे आसान कौन सा रहेगा? कॉस, वो तो डायरेक्ट सेक के पदों में है ही, कॉस ए बराबर वन अपॉन सेक ए। तो तुरंत यहां से शुरू करते हैं हम लोग, सबसे पहला कॉस से शुरू करते हैं। तो कॉस ए का मान है वन अपॉन सेक ए, एक का काम खत्म, बचे चार। चार भी बहुत आसानी से हो जाएंगे क्योंकि साइन कॉस से कनेक्ट है और कॉस कनेक्ट है सेक से, तो अपना काम यहां से हो जाएगा, साइन का तो बहुत आसानी से हो जाएगा। देखो कैसे होगा, यहां आप लिखोगे साइन स्क्वायर ए प्लस में कॉस स्क्वायर ए बराबर में एक, तो ये बन जाएगा हमारा साइन स्क्वायर ए बराबर में one minus cos square A, ये उधर चला गया, ठीक है। कॉस का मान समीकरण एक से क्या रखोगे आप, वन अपॉन सेक ए का होल स्क्वायर, स्क्वायर है तो होल स्क्वायर लगा दिया, कितना बनेगा one minus one upon sec square A, क्योंकि वन का स्क्वायर तो वन, नीचे सेक स्क्वायर ए, ये जो भी है उसका आप एलसीएम ले लो। वैसे आंसर आ गया है ऑलमोस्ट, स्क्वायर से अंडर रूट लेना है लास्ट में बस, साइन स्क्वायर ए का मान तो आ ही गया है, तो साइन स्क्वायर ए जो है वो एलसीएम आएगा इसका, वो आएगा sec square A minus one upon में सेक स्क्वायर ए। एलसीएम ले लिया सिंपल में। अब स्क्वायर हटाओ तो साइन ए कितना आ गया, sec square A minus one upon sec square A का होल अंडर रूट। अब आप यहां पर ध्यान दोगे तो ये बन जाएगा, देखो ऊपर वाला तो क्या बनेगा sec square A minus one का अंडर रूट, और नीचे बन जाएगा स्क्वायर से रूट कटेगा तो सेक ए, तो ये हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। किसका मान, साइन ए का मान। समीकरण नंबर आप दो ले लो। हमने कॉस ए का मान निकाल लिया सेक ए के रूप में, उसके बाद हमने फिर साइन ए का मान निकाल लिया सेक ए के रूप में। अब बाकी के चीज, बाकी के जो भी हैं, टेन यहां से डायरेक्ट कनेक्ट हो रहा है सेक से डायरेक्ट, तो कैसे लिखोगे आप, आप लिखोगे one plus tan square A जो है वो सेक स्क्वायर ए के बराबर है, तो टेन स्क्वायर ए यहां से आ जाएगा sec square A minus one, one उधर चला गया, टेन का मान बहुत आसानी से आ जाएगा, स्क्वायर हटाओगे अंडर रूट आ जाएगा, तो टेन ए बराबर हो गया अंडर रूट में sec square A minus one. ये समीकरण नंबर हमारा तीन है, ये समीकरण नंबर तीन है, ठीक है। ये हमारा बन गया माइनस वन से ये बस टेन ए आ गया। टेन से टेन की मदद लेकर के हम कॉट को भी सेक के रूप में ले सकते हैं।
टेन और कॉट एक दूसरे के उल्टे हैं, तो टेन बराबर एक बटे कॉट है, तो कॉट बराबर भी तो ऐसे ही होगा। कॉट ए का मान क्या होगा, one upon tan A. Cot और टेन एक दूसरे के उल्टे हैं, टेन ए का मान यहां से रख दो, one upon sec square A minus one का होल अंडर रूट। तो ये जो कॉट ए का मान आया सेक के रूप में, ये हमारी इक्वेशन नंबर चार हो गई। अब आप थोड़ा सा ध्यान दो, साइन का मान हमने निकाल लिया सेक के रूप में, कॉस का निकाल लिया सेक के रूप में, टेन का निकाल लिया सेक के रूप में, कॉट का भी निकाल लिया सेक के रूप में, सेक का तो निकालेंगे नहीं, कोसेक बचा है, कोसेक यहां से हो जाएगा हमारा। कोसेक और साइन एक दूसरे के उल्टे होते हैं, तो इसको उल्टा किया और कोसेक का काम खत्म। तो देखो क्या लिखोगे आप, कोसेक ए जो है, कोसेक ए जो है वो वन अपॉन साइन ए होता है, ठीक है, वन अपॉन साइन ए होता है। साइन ए का मान यहां से समीकरण नंबर दो से उठाकर रखो है वहां, तो ये वन अपॉन में साइन ए का मान रख रहा हूं मैं, जो कि है sec square A minus one का अंडर रूट बटे में सेक ए, ठीक है। ये मैंने समीकरण नंबर दो से रखा है भाई। अब बस ये ऊपर जाकर के उल्टा हो जाएगा, हो गया कम, तो क्या बन जाएगा, सेक ए बटे में sec square A minus one का अंडर रूट। ये समीकरण नंबर हमारे पांच हो गया, ये हमारा कोसेक ए का मान आ गया। एक बात हमेशा जान लो, ये सब एक दूसरे के उल्टे होते हैं, तो आप डायरेक्ट भी सोच सकते थे कि साइन ए का मान ये है तो कोसेक का मान यू घूमेगा, बस पक्की बात है। जैसे टेन ए का मान ये है तो कॉट ए का यू घूमेगा, यूं चलता है सिंपल में, ठीक है। तो ये इस तरह से सॉल्व करने हैं। ये फॉर्मूले जब तक आपको याद नहीं होंगे आप क्वेश्चंस नहीं कर पाओगे, इसलिए ये बहुत ज्यादा जरूरी है कि ये फॉर्मूलेज आपको रटे हुए होने चाहिए, एकदम अच्छे से मुंह जबानी याद होने चाहिए, तुरंत आंसर आना चाहिए मतलब, ठीक है। चलो थर्ड नंबर क्वेश्चन शुरू करते हैं। देखिए तीसरे प्रश्न के दो पार्ट हैं, पहला और दूसरा, दोनों मैंने लिख दिया है, एक ही बार में हो जाएगा। ये जो क्वेश्चन है 8.3 प्रश्नावली में जो हमने पढ़ा था उससे थोड़ा बहुत रिलेटेड है, इसलिए मैंने वो दो फॉर्मूलेज जो वहां से काम आएंगे वो भी मैंने लिख दिए हैं। एक तो साइन 90 माइनस ए होता है कॉस ए, और कॉस 90 माइनस ए होता है साइन ए। पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात हमने सीखे थे, तो ये दोनों फॉर्मूलेज यहां पर काम आने वाले हैं। बाकी के भी होते हैं, टोटल छह होते हैं ये, लेकिन यहां पर सिर्फ साइन कॉस का क्वेश्चन है, इसलिए मैंने केवल साइन कॉस वाले लिखे हैं, ठीक है। शुरू करते हैं, ध्यान से देखो कैसे पहचाने कि इसका क्वेश्चन है, कैसे पता चलेगा कि 8.3 प्रश्नावली से रिलेटेड फॉर्मूलेज काम आएंगे। पहचानने का तरीका बहुत सिंपल सा है, आप बस ये देखो कि टोटल 90 हो रहा है क्या, तिरसठ और 27 का टोटल हो गया 90, 17 और 73 का टोटल हो गया 90। इसका मतलब ऊपर दोनों का टोटल 90, नीचे दोनों का टोटल 90। तो ऊपर दोनों में से किसी एक में आप ये फॉर्मूला लगाओ और नीचे दोनों में से किसी एक में ये फॉर्मूला लगेगा। तो कहने का मतलब अगर टोटल 90 डिग्री बन रहा है तो इसका मतलब उनसे रिलेटेड कुछ ना कुछ है। अब शुरू करते हैं। मैं इस 63 को लिख देता हूं, मैं ऐसा करता हूं, इसको लिखूंगा 90 माइनस ट्वेंटी सेवन। 63 क्या होता है? 90 माइनस ट्वेंटी सेवन होता है, और ये as it is sine square 27 degree as it is, ठीक है। 27 हमने ऊपर बना लिया। नीचे आप चाहो तो इसको बदल दो, चाहो तो इसको बदल दो। मैं बड़े वाले कोण को बदल रहा हूं फिलहाल, आपकी मर्जी है तो 17 डिग्री को बदल दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा आंसर पे। या आप लिख रहे हो कॉस स्क्वायर 90 माइनस 17 होता है ना, ये 73 मतलब 19 माइनस 90 माइनस 17, sine 90 minus A, sine 90 minus A cos A, cos A मतलब ये कॉस 27 हो जाएगा, ए का मान तो 27 है यहाँ, तो ये कॉस 27 और स्क्वायर वही जो था उधर वहां पे, और प्लस में साइन स्क्वायर 27 डिग्री डिवाइडेड बाई ये कॉस स्क्वायर 17 डिग्री तो चल ही रहा है, और ये cos 90 minus A, cos 90 minus A sine A, तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर 17 डिग्री, ए का मान वही 17, ठीक है। अब ध्यान देने वाली बात है, देखो sine square plus cos square का मान कितना होता है, एक। अगर यहां दोनों समान कोण है तो दोनों जगह ए है, तो यहां पर देखो ए का मतलब समान कोण दोनों जगह होना चाहिए, तो यहां भी 27 है और यहां भी 27 है, तो साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर का टोटल कितना हो जाएगा, एक। और नीचे, नीचे आप यहां पर देखोगे तो यहां भी 17 है, सेम वही sine square plus cos square, यहां भी 17 है, तो इसका टोटल अलग से एक हो जाएगा। तो फाइनल आंसर कितना आएगा इसका, एक। आप ब्रैकेट में जरूर लिखो since sine square A plus cos square A is equal to कितना, 1। और यहां पर, यहां पर आप लिखो कि भाई साइन 90 माइनस ए का मान तो होता है कॉस ए, और कॉस 90 माइनस ए का मान होता है साइन ए, ये आप यहां ब्रैकेट में लिखो। तो इस तरह से मतलब क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो दोनों प्रश्नावली का इस्तेमाल हुआ, इसमें क्यों दिया उन्होंने, क्योंकि इसके बाद तो इस प्रश्नावली के फॉर्मूले का यूज लिया था और इससे पहले हमने 8.3 प्रश्नावली का यूज लिया है, तो 8.3 और 8.4 का मिक्स क्वेश्चन हो गया एक तरीके से, ठीक है। चलो इधर देखते हैं, यहां भी इसी तरह का क्वेश्चन है, ध्यान से देखेंगे। टोटल 90 बन रहा है, 25 और 65 का, 25 प्लस 65 90, 25 65 90। तो इन दोनों में से किसी एक को बदलना है मतलब, और इन दोनों में से किसी एक को बदलना है, किसको बदलें, देखो ध्यान से। हमने अभी भी देखा sine square cos square 1 होता है, तो एक काम करते हैं, यहां साइन बना लेते हैं, मतलब मैं इसको बदल देता हूं, कॉस बदलेगा तो किसमें आएगा आंसर, साइन में आएगा, तो मैं इसको बदल रहा हूं। ऐसे ही इन दोनों में से मैं इसको बदल देता हूं साइन को, ताकि वो कॉस में बन जाए, तो कॉस और कॉस कॉस स्क्वायर हो जाएगा, साइन और फिर यहां भी साइन आ जाएगा तो साइन स्क्वायर हो जाएगा, ताकि साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर वन हो जाएगा। तो देखो क्या करेंगे आगे, यहां पर आप लिखोगे साइन 25 डिग्री और ये कॉस 65 को आप लिख सकते हो कॉस 90 माइनस 25, पैंसठ का मतलब 90 में से 25 गए, और ऐसे ही यहां पर कॉस 25 डिग्री और ये हो जाएगा साइन 90 माइनस 25 डिग्री, सिंपल में। अब देखो ध्यान से, sine 25 degree cos 90 minus A, cos 90 minus A sine A, तो साइन 25 हो गया ये। ऐसे ही कॉस 25 तो ये ऐसे कैसे है ही, और sine 90 minus A, sine 90 minus A cos A, cos 25 ही ये हो गया। अब देखो क्या बनेगा ये, ब्रैकेट में जो फॉर्मुलेज यूज आ रहे हैं वो ब्रैकेट में लिख देना, वहां जगह नहीं है, मैंने लिखा नहीं है, यहाँ लिखा हुआ है ऑलरेडी, वैसे भी आप कॉपी में लिखना जरूर से, है ना। साइन साइन मिलकर के साइन स्क्वायर, कॉस कॉस मिलकर के कॉस स्क्वायर, और साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर मिलकर के वन, ब्रैकेट में ये फॉर्मूला, यही फॉर्मूला ब्रैकेट में यहां भी आएगा, दोनों का मान वन आ गया। तो बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं, सिंपल है, तीन चार लाइनों के क्वेश्चंस हैं, लेकिन फॉर्मुलेज को किस तरह से कहाँ कैसे अप्लाई करना है ये बहुत अच्छे से यहाँ पर आप मेरे ख्याल से समझ सकते हो इन क्वेश्चंस को समझ करके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चौथा प्रश्न, उसके भी कुछ पार्ट्स हैं वो करते हैं हम। देखिए चौथा क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव है, चार पार्ट है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, चारों में ऑप्शंस दे रखे हैं, एक एक को ध्यान से समझेंगे कैसे क्या ऑप्शन टिक करना है। ध्यान से देखें, पहला क्वेश्चन है nine sec square A minus nine tan square A बराबर है। तो शुरू करते हैं यहां से। देखो nine sec square A minus में नाइन टेन स्क्वायर ए, देखो टेन और सेक में कनेक्शन है, कहां है, ये रहा। तो इसका मतलब सेक स्क्वायर ए की जगह ये मान रखा जा सकता है, सेक स्क्वायर ए का मान क्या रख सकते हैं, one plus tan square A. तो मैं यहां पर सेक स्क्वायर ए की जगह one plus tan square A रख रहा हूं और माइनस में ये टेन स्क्वायर ए चल ही रहा है, ठीक है। तो ये बन जाएगा देखो nine plus nine tan square A और माइनस में ही नाइन टेन स्क्वायर ए, क्या बनेगा, कट गया, आंसर कितना नाइन। तो टिक करेंगे तो बी ऑप्शन। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, हमें सिर्फ ये वाला फॉर्मूला यूज लेना था, बहुत आसानी से आंसर आ गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ये पहला नंबर था। दूसरा नंबर है one plus tan theta One plus tan theta plus में सेक थीटा और one plus cot theta minus में कोसेक थीटा, ठीक है। अब देखो जरा, आ, अभी तो देख करके कुछ समझ नहीं आ रहा कि कौन सा कैसे क्या आंसर आना चाहिए। तो बहुत सारे जब मिक्स आ जाए ना, जैसे टेन है, कॉट है, सेक है, कोसेक है, बहुत सारी चीजें आ गई, तो सब कुछ साइन कॉस में कन्वर्ट कर लो, वो आसान पड़ता है। तो अगर इसको साइन कॉस में कन्वर्ट करें तो ये क्या बनेगा, वन प्लस टेन का मान साइन ए बटे कॉस ए होता है, तो ये आ जाएगा साइन थीटा बटे कॉस थीटा। थीटा में चल रहा है तो थीटा में चलने दो, ए में चल रहा है तो ए में चलने दो, उसके अकॉर्डिंग चल लिया करो आप तो। और ये सेक को क्या लिखोगे आप, सेक और कॉस एक दूसरे के उल्टे होते हैं, कॉस और सेक एक दूसरे के उल्टे होते हैं, तो इसका मतलब ये वन अपॉन कॉस में लिखा जाएगा, ए नहीं थीटा लिखा जाएगा, तो कॉस थीटा हो गया, ठीक है। ऐसे यहाँ पर one plus cot theta, cot theta का मतलब है कॉस अपॉन साइन, तो कॉस थीटा अपॉन में साइन थीटा माइनस में कोसेक थीटा। कोसेक और साइन एक दूसरे के उल्टे हैं, तो ये वन अपॉन साइन थीटा हम इसको लिख सकते हैं, वन अपॉन साइन थीटा हो गया है। देखिए कितना आएगा, यहाँ पर एलसीएम अगर ले तो कॉस थीटा एलसीएम में है और ये बन जाएगा one plus sine theta plus one, यहाँ सॉरी कॉस आएगा, मैंने गलत लिख दिया, इसको एलसीएम में लेंगे तो ये कॉस थीटा आ जाएगा ना, cos theta plus sine theta plus one. और अगर इस पे एलसीएम लें तो ये नीचे साइन थीटा यहाँ पर एलसीएम में आ रहा है और ये बन जाएगा साइन थीटा प्लस में कॉस थीटा और माइनस में वन, ये बन गया ऊपर, ठीक है। अब सिंपल ऊपर दो ब्रैकेट हैं जिनको आपस में गुणा करना है, नीचे तो simple sine theta into cos theta है, तो ऊपर के जो दोनों ब्रैकेट्स हैं उनको अगर आप गुणा करते हो, ध्यान से देखेंगे इसको, पहले कॉस थीटा इन तीनों से होगा, फिर साइन थीटा इन तीनों से होगा, फिर वन इन तीनों से होगा, तो क्या आंसर बनेगा? सबसे पहले तो कॉस इन तीनों से, तो cos into sine cos theta sine theta plus में cos into cos cos square theta, cos into one cos theta, sine into sine sine square theta, sine into cos sine theta cos theta और साइन इंटू वन माइनस का sine theta, one into sine sine theta, one into cos cos theta और वन इंटू वन वन। अब डिवाइड में अगर अपन बात करें तो sine into cos sine theta cos theta, ठीक है, देखो कितना आएगा, कॉस माइनस का प्लस से कट गया, साइन माइनस का प्लस से कट गया, और तो कुछ खास नहीं है, बस ये काम है कि साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा मिलकर के कितना हो जाता है, वन के बराबर इस फॉर्मूले के हेल्प से। तो इन दोनों की जगह वन लिख देंगे, बाकी क्या बचा देखो ध्यान से, ऊपर तो बचा sine theta cos theta, sine theta cos theta, तो दो बार साइन थीटा कॉस थीटा बच गया। इन दोनों को मिला करके हम एक लिख दिए, यहां सारा खत्म, बचा माइनस एक, और डिवाइड बाई साइन थीटा गुणा में कॉस थीटा, माइनस एक से प्लस एक कट गया, साइन थीटा से साइन थीटा जाएगा, कॉस थीटा से कॉस थीटा जाएगा, बचेगा कितना, दो। तो कौन सा ऑप्शन आंसर है? ये अच्छा क्वेश्चन था, काफी अच्छा क्वेश्चन था। हमने इसमें साइन कॉस में कन्वर्ट किया सभी को और फिर आंसर निकाला है। थोड़ा सा ध्यान से करना होगा, एलसीएम एलसीएम ध्यान से लेना है, उसके बाद ऊपर के ब्रैकेट्स ध्यान से मल्टीप्लाई करने हैं, फिर जाकर के आंसर आएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो जब भी आपको कुछ समझ नहीं आए, कई सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज एक साथ आ जाएं, तो फिर उस केस में साइन कॉस में कन्वर्ट करने से जल्दी आंसर आ जाता है, आसानी से आंसर आ जाता है। चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, थर्ड पार्ट। मेरे को एक बार मिटाना पड़ेगा इसको, तो मैं एक बार ये हटा देता हूँ, है ना। देखो थर्ड वाला है हमारे पास sec A plus tan A into में वन माइनस साइन ए बराबर है, तो करके देखते हैं। Sec A plus tan A और वन माइनस साइन ए, जैसे ये किया हमने भाई, मिक्स आ रहे थे कई सारे तो साइन कॉस में कन्वर्ट किया, यहाँ भी मिक्स ही है, सेक है फिर टेन है फिर साइन है, मिक्स है तो साइन कॉस में कन्वर्ट कर लो, आराम से हो जाएगा। सेक ए अभी अभी लिखा था हमने, सेक और कॉस एक दूसरे का उल्टा है तो वन अपॉन कॉस ए लिख सकते हैं इसको। टेन ए को आप लिख सकते हो साइन ए बटे कॉस ए, तो ये हो जाएगा साइन ए बटे कॉस ए, और यहां पर one minus sine A as it is. LCM, LCM लोगे तो यहाँ पर कॉस ए एलसीएम में आ रहा है और ये वन प्लस साइन ए बन जा रहा है और इधर वन माइनस साइन ए, ठीक है। ऊपर थोड़ा ध्यान दो आप, ऊपर थोड़ा ध्यान दो, A plus B A minus B, one plus sine A one minus sine A, A square minus B square होता है ना, A plus B A minus B कह लो या X plus Y X minus Y कह लो, आपने नाइन्थ क्लास में सीखा है ये identity, X square minus Y square होता है ये, ये हमने ब्रैकेट में लिख दी। अब ध्यान से देखें, one minus sine square A, one square मतलब वन ही है और ये साइन स्क्वायर ए है और नीचे कॉस ए चल रहा है। हम्म, देखें जरा, इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करेंगे फर्स्ट नंबर का, और इस साइन स्क्वायर को उधर लेके जा रहे हैं, इसको उधर लेके जा रहे हैं, तो कॉस स्क्वायर ए का मान कितना आ जाएगा, one minus sine square A, ये अगर उधर चल जाएगा तो, तो one minus sine square A कितना हो गया, कॉस स्क्वायर ए, तो one minus sine square A कितना हो जाएगा, कॉस स्क्वायर ए और बटे में सिंपल कॉस ए, तो दो पावर से एक पावर कटेगी तो क्या बचेगा, सिंपल कॉस ए। ये हमारा फाइनल आंसर आ गया। क्या बना, डी ऑप्शन। बहुत सिंपल है क्वेश्चन, बहुत सिंपल है। अगर कुछ समझ नहीं आए तो साइन कॉस में कन्वर्ट करो, इनका इस्तेमाल करो, कहाँ कौन से इस्तेमाल में आएंगे ये प्रैक्टिस से आपको आएगा, और फॉर्मुलेज रटे हुए होने चाहिए, स्पेशली इसके दोनों हिस्से कि साइन स्क्वायर को उधर ले जाने पर क्या फॉर्मूला बनता है, कॉस स्क्वायर को उधर ले जाने पर क्या फॉर्मूला बनता है, ये बहुत ज्यादा काम आता है, तो इसके तो आप याद ही रख लो, ठीक है। लास्ट बहुत आसान है, ये सबसे ज्यादा आसान है इन चारों में। देखो डायरेक्ट फॉर्मूले हैं इसके, वन प्लस टेन स्क्वायर ये रहा सेक स्क्वायर है, और one plus cot square cosec square है, दोनों का फॉर्मूला यहाँ पर लगाओगे तो ये ऊपर वाला तो बन जाएगा सेक स्क्वायर ए और नीचे वाला बन जाएगा कोसेक स्क्वायर ए। अब आगे, लेकिन आगे साइन कॉस में बदलो और कुछ नहीं हो सकता इसका, क्योंकि सेक अपॉन कोसेक तो कुछ होता ही नहीं है। तो सेक को वन अपॉन कॉस लिख सकते हैं, स्क्वायर में है तो स्क्वायर में ही चलता रहेगा, और कोसेक को वन अपॉन साइन लिख सकते हैं, स्क्वायर में ही है भाई, साइन और कोसेक एक दूसरे के उल्टे, सेक और कॉस एक दूसरे के उल्टे, तो इसको क्या लिखोगे आप, one upon cos square A into, ये उल्टा होगा तो साइन स्क्वायर ए बटे एक क्या बनेगा फाइनल, ये बना देखो साइन स्क्वायर ए बटे कॉस स्क्वायर ए। साइन और कॉस डिवाइड में साइन बटे कॉस कितना होता है टेन, और स्क्वायर में है तो क्या बन जाएगा, टेन में भी स्क्वायर लग जाएगा, तो टेन स्क्वायर इसका फाइनल आंसर है। तो ये आप लिख सकते हो, लास्ट वाले का आंसर है डी ऑप्शन, ठीक है। तो बेसिक यूज लिया है मैंने इन फॉर्मुलेस का, आप लोग अच्छे से याद करो इन फॉर्मुलेस को। ये प्रश्नावली थोड़ी बड़ी है, 8.4 प्रश्नावली में टोटल 5 क्वेश्चंस हैं, 4 हमने कर लिए हैं, पांचों क्वेश्चन में 10 पार्ट हैं। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अगर त्रिकोणमिति की मैं बात करूं, 8वें चैप्टर की बात करूं, तो 8वें चैप्टर में सबसे इंपॉर्टेंट 8.4 प्रश्नावली का पांचवा क्वेश्चन ही है। उसके 10 के 10 पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग उसको कवर करेंगे, तो नेक्स्ट वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, उसको आप बिल्कुल भी मिस नहीं करें। बाकी आपको ये क्वेश्चंस करके थोड़ा बहुत आइडिया लगा होगा कि इन फॉर्मुलेज को किस तरह से अप्लाई करना है। फिर भी आपको कोई दिक्कत आए तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.